नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों Bihar Ssc inter level से जुड़ा हुआ बहुत बड़ा खबर निकल के आ रहा है। खबर ये है ना, आपके पास भैया अंतिम मौका है। Bihar Ssc ने ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस जारी किया है, उसमें बताया कि भैया 9 तारीख तक ही फॉर्म भरा जाएगा। अब भैया दोबारा आपका डेट नहीं बढ़ने वाला है, एक बार तो डेट बढ़ चुका है। दूसरा खबर ये है ना दोस्तों, एग्जाम डेट से जुड़ा बहुत बड़ा खबर है। खबर ये है ना कि हो सकता है आपका एग्जाम इतना जल्दी हो जाए ना जितना आपने सोचा नहीं था। नहीं तो दोस्तों गर्मी में आपका एग्जाम होगा, अगले साल की बात कर रहा हूं। तो दोनों पर दोस्तों बात निकल के आ रहा है। कारण क्या है दोस्तों वो भी आपको बताएंगे। और जो सीट बढ़ने की खबर है ना भैया, किसमें सीट बढ़ सकता है उस पर भी आपका चर्चा करेंगे। आपको जानकारी होगा कि भैया अभी वर्तमान में बारह हजार एक सौ निन्यानवे पोस्ट है। शुरू में तो और भी कम था, बाद में एक हज़ार पोस्ट करीब करीब बढ़ा है। अब सीट बढ़ने का जो चर्चा है ना, तो आठ हज़ार के आसपास आपका सीट और भी बढ़ सकता है, यानी कुल मिला के आपका बीस हज़ार के आसपास सीट होने की संभावना है। तो किस किस विभाग में आपका सीट बढ़ सकता है वो भी आपको चर्चा करेंगे। सबसे पहले दोस्तों बेसिक चीज ध्यान समझिएगा, इसमें टोटल आपका पांच गुना बच्चों को बोला जाता है मेंस के लिए। आपको पता है कि इसमें दो एग्जाम है, ठीक है। मेंस के लिए दोस्तों आपका पांच गुना टोटल वैकेंसी वर्तमान में लेकर चले तो बारह एक सौ निन्यानवे का पांच गुना करते तो साठ हजार नौ सौ पचपन बच्चों का बुलाएगा। और इसमें दोस्तों इस बार रिकॉर्ड तोड़ फॉर्म अप्लाई अभी तक हुआ है। आपको बताएंगे कि भैया अब, अब तक कितना फॉर्म भरा जा चुका है, ठीक है। जितना आपने नहीं सोचा था ना उससे कहीं ज्यादा फॉर्म गिर रहा है, तो वो भी आपको बताने वाले हैं। देखिए तो आपको क्लियर मैंने कर दिया, टोटल पांच गुना बुलाएगा इतना। अब जो सीट बढ़ने की संभावना निकल के आ रही है ना, जो सबसे जिसमें वैकेंसी था, एक नंबर आपका दोस्तों भैया पंचायती सचिव का था, दूसरा दोस्तों आपका राजस्व कर्मचारी का वैकेंसी, इसी में दोस्तों आपका सबसे ज्यादा वैकेंसी था। तो इसी में सीट बढ़ने की संभावना है। अब कितना एग्जैक्ट बढ़ता है, लेकिन चर्चा चल रहा है कि भैया सीट बढ़ सकता है, क्योंकि कैबिनेट का मतलब समझ लो कैबिनेट का अभी हाल ही में दोस्तों आपका संपन्न हुआ था, कैबिनेट का मीटिंग था, तो उसमें अलग अलग डिपार्टमेंट में सीटों की संख्या बताई गई है कि भैया फलाना डिपार्टमेंट ये डिपार्टमेंट आने वाले समय में वैकेंसी है खाली, तो हो सकता है इसी में जोड़ के वैकेंसी बढ़ा दे। तो ये दोस्तों आपको मान के चल सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको चलना है भैया, क्योंकि आप देखो इसमें भैया सैंतीस साल तक एज लिया जा रहा है और इसमें ना ना तो फिजिकल है ना कुछ है, तो आपको ये ध्यान रखिएगा। इसीलिए ज़्यादा बच्चा इसमें फॉर्म गिरा, मतलब ज़्यादा बच्चा फॉर्म भर रहा है, और ज़्यादा बच्चा फॉर्म भरेगा तो कंपटीशन जाहिर सी बात है कि ज़्यादा आपका होने वाला है, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बताता हूँ, परीक्षा कब होगी, एग्जाम डेट। सबसे पहले भैया दिसंबर तक तो आपका समझ लो स्क्रूटनी होता है फॉर्म का, दिसंबर में होगा, तो किसने सिग्नेचर प्रॉपर ढंग से फोटो वगैरह वगैरह खत्म, ये तो दिसंबर तक निकल जाएगा। इनके पास एग्जाम कंडक्ट करवाने के लिए दोस्तों समय कब बचा है, जनवरी।
मात्र जनवरी इनके पास समय है। अब ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं ना, ध्यान समझिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपका इनको फरवरी में एग्जाम ये लोग कंडक्ट करवाते हैं तो संभावना नगण्य है, जीरो बटा सन्नाटा है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि बिहार का टेंथ का जो एग्जाम है ना और ट्वेल्थ का एग्जाम, बोर्ड वाला मैं एग्जाम की बात कर रहा हूं, वह एक तारीख से स्टार्ट हो रहा है। एक तारीख से लेके दोस्तों फरवरी के महीने में 21 फरवरी तक आपका टेंथ ट्वेल्थ का एग्जाम चलेगा। समझ लो टेंथ ट्वेल्थ का एग्जाम एक से लेके 21 फरवरी तक है, यानी पूरा फरवरी का महीना भैया निकल जाएगा। अब आपको पता है जिस स्कूल में, जिस सेंटर पर एग्जाम आपका टेंथ का या ट्वेल्थ का होता है, उसी में तो भैया ये भी एग्जाम कंडक्ट करवाना है ना, तो सेंटर कहाँ से इनको खाली मिलने वाला। इनके पास मात्र जनवरी का महीना है दोस्तों एग्जाम कंडक्ट करवाने के लिए। फिर आपके मन में सवाल आएगा सर जनवरी में नहीं, चलो फरवरी में बोर्ड का एग्जाम होगा, तो मार्च में क्यों नहीं होगा? देखो मार्च में और दोस्तों अप्रैल, दो महीना की बात कर रहा हूं, ठीक है, मार्च और अप्रैल ये दोनों महीना में भैया लोकसभा का इलेक्शन की संभावना है कि होगा। फिर आचार संहिता लग जाता है, तमाम इधर उधर भैया हो जाता है कि भैया जो सीआरपीएफ के जवान है इकट्ठा हो जाते हैं कॉलेज, वही स्कूल में रहेंगे तो कहाँ से एग्जाम। डायरेक्ट अप्रैल के बाद दोस्तों मई या जून में फिर जा सकता है। ये फैक्ट के साथ हमने आपको बताया था, इनके पास जनवरी का महीना है, ये ध्यान रखिएगा। चलो अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर सिलेबस देखिएगा, सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपको तैयारी करना है। जीके से 50 क्वेश्चन है, मैथ साइंस से 25 25 दोनों मिला के 50 क्वेश्चन, और आपका यहाँ पर रीजनिंग से 50 क्वेश्चन। तो नॉर्मल सिलेबस है, कोई इसमें भैया ऐसा नहीं है कि आपका इंग्लिश पूछ रहा है, ठीक है, तो इंग्लिश नहीं है, आसान सवाल रहेगा। ट्वेल्थ आपका स्टैंडर्ड का मान लो चलो जो आपका है ना ट्वेल्थ पर, तो टेंथ और ट्वेल्थ दोनों मिक्स करके आपका सवाल पूछा जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए दोस्तों, ये दोस्तों आपको इंपॉर्टेंट चीज मैं बता रहा हूँ, ये देखिए दोस्तों थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है, A P R I L होता है, तो आप लोग इसको इग्नोर कीजिएगा। देखो अगर आपको दोस्तों VVI क्वेश्चन का Notes चाहिए, किसका रिलेटेड भैया, किससे रिलेटेड, Bihar Inter level से रिलेटेड। ये काफ़ी दोस्तों अनुभवी शिक्षक है ना, जो काफ़ी समय से Bihar Ssc की तैयारी करवा करवा रहे हैं दोस्तों, तो उनके द्वारा VVI क्वेश्चन का Notes तैयार किया गया है, जिसमें आपको दोस्तों 2500 से भी ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेगा। केवल 2500 तो क्वेश्चन है, अगर हम बात करें ना दोस्तों तो हम हर एक क्वेश्चन का डिस्क्राइब करके बताया गया है, यानी दोस्तों डबल से भी ज़्यादा आपको क्वेश्चन याद हो जाएगा। कुछ क्वेश्चन अगर मान के चलो उसमें से लड़ जाता है तो दोस्तों आपको बहुत फायदेमंद होगा। इसको लिए आपको करना क्या होगा, स्क्रीन पे एक नंबर आ रहा होगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने नंबर प्रोवाइड करवा दिया है। मात्र 51 रुपये का यूपीआई आपको करना होगा और व्हाट्सअप उसी नंबर पर भेज देना होगा, आपको पीडीएफ फॉर्मेट के रूप में वो मिल जाएगा और आपको एक Group में भी जोड़ दिया जाएगा। ये दोस्तों ध्यान रखिएगा, मैंने आपको सोचा कि चलो बता देते हैं तो आपको मैंने बता दिया, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा अब तक कितने फॉर्म भरे गए हैं इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। देखो अब तक दोस्तों जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 6 तारीख है आज, अब तक 20 लाख से ज़्यादा दोस्तों रजिस्ट्रेशन हो चुका है, 20 लाख प्लस। यानी जो संभावना निकल के आ रहा है ना, इसमें मिनिमम जो फॉर्म गिरेगा ना, क्योंकि भैया हम मतलब हम इंडियन को आदत है, आदत क्या है कि जब भैया आग लगता है तब कुआं खोदने का कहावत आपने सुना होगा ना। तो भाई लास्ट के 6 तारीख, आज, कल और 8 और 9 का जो लास्ट डेट है ना, यानी लास्ट के 2-3 दिनों में इतना ज़्यादा फॉर्म भराएगा ना भैया, सर्वर आपका क्रैश हो जाएगा। तो अभी तक फॉर्म नहीं भरे तो फटाफट आज तक भर दीजिएगा दोस्तों। ये आंकड़ा आपका आसानी से मुझे जहां तक लगता है कि भैया 26 लाख प्लस आपका रजिस्ट्रेशन का जाने वाला है, 5-6 लाख अभी और जाएगा। हो सकता है कि दोस्तों 30 लाख भी चला जाए, हो सकता है कि 30 प्लस भी चला जाए, लेकिन बहुत सारा फेक आपका रजिस्ट्रेशन होता है, केवल रजिस्ट्रेशन कराकर Payment नहीं करते और लास्ट सबमिट नहीं करते। तो एग्जैक्ट में वो डाटा निकल के आएगा जो नौ नौ तारीख को खत्म होगा ना दोस्तों, कितना फॉर्म भरा गया, और 9 के बाद 11 तक दोस्तों आपका फाइनल सबमिट करने का है। तो हम उसी के बीच में एक वीडियो बनाएंगे और आपको बता देंगे एग्जैक्ट में कितना फॉर्म भरा गया है, पर सीट पर कितना कंपटीशन है। लेकिन भैया 25 लाख से कम आपका नहीं होने, 25 से 30 लाख के बीच में ही फॉर्म गिरेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो सारा जानकारी मैंने दे दिया। एग्जाम आपको मान के चलना है कि भैया जनवरी में ही है, एक महीने आपके पास समय है, उसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी जी जान से लग करनी है, क्योंकि इसमें मात्र साठ हज़ार नौ सौ पंचानवे अकॉर्डिंग टू अभी जो वैकेंसी है उसी के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। आगे बढ़ता है तो पछतावा आपका ना हो। देखो क्या होता है ना, पछतावा बहुत सारे बच्चों को हो जाएगा। अभी मान के चलो दोस्तों एक चीज ध्यान रखिएगा, जरूरी नहीं कि अभी सीट बढ़े, सीट आपका प्री का एग्जाम होने के बाद भी बढ़ सकता है या प्री के एग्जाम के दौरान भी बढ़ सकता है। मान के चलो आपका प्री का एग्जाम हो गया, प्री का एग्जाम हो गया, रिजल्ट आ गया, ठीक है, और मेंस का फिर एग्जाम आपका होगा, मेंस के लिए फिर से फॉर्म आपका भराया जाएगा भैया। तो उस टाइम हो सकता है कि सीट बढ़ा के 8000 और सीट बढ़ा दिया जाए, तब आपको पछतावा होगा काश हमने फॉर्म भर दिया होता या प्री में ज़्यादा मेहनत कर दिया होता ताकि कंपटीशन कम। तो ये कभी भी सीट बढ़ सकता है, ये इसको इग्नोर नहीं कर सकते। तो भैया बहुत बड़ा आपके पास मौका है। ये वैकेंसी 7 साल 8 साल या तो बोलो तो पिछला बार 2013-14 में वैकेंसी था, 10 साल बाद निकला है, तो हमेशा ये वैकेंसी नहीं निकलता। और अच्छा खासा सैलरी मिलता है, ऑफिस वाला 10 बजे जाओगे 4 बजे आओगे घर, ये वाला ड्यूटी है। तो ज़रूर फॉर्म अप्लाई कीजिए अगर आपने नहीं अप्लाई किया है तो। और दोस्तों कोई सवाल पूछना हो, कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। धन्यवाद।